So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके आईफोन में रीड रिसिप्ट्स Turned OFF का एरर आता है बट वो शो भी करता है, ठीक है। इस टाइप के आपको अगर प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके आईफोन में तो सिंपल आप यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करके इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। पहला जो मेथड है, आप अपने आईफोन को एक बार रिस्टार्ट करके ट्राई कर लीजिएगा, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आप अपने आईफोन की सेटिंग्स में जाइएगा, देन आप जनरल पे क्लिक करिए, स्क्रॉल डाउन करके आपको ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना होगा, देन आपको रीसेट पे क्लिक करना है एंड आपको जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन शो करेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स का, तो सिंपल आपको अपने आईफोन की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपको जो प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम भी आपकी फिक्स हो जाएगी, ठीक है। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.